नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel art study with Jeet sir में। मैं हूं आपका साथी जितेंद्र कुमार जांगिड़। दोस्तों, LT grade का यह प्रश्न पत्र मैं लेके आया हूं, हल प्रश्न पत्र। जिन्होंने एग्जाम दिया है मिलान कर लें उनके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। जिन्होंने UP TGT का एग्जाम दिया था उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से भी आप उसको देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दांडी मार्च का छापा चित्र किसने बनाया था? दांडी मार्च छापा चित्र की बात करें नंदलाल बोस इसका सही जवाब हो जाएगा। जबकि मूर्तिशिल्प किसने बनाया था? जी हाँ, मूर्तिशिल्प देवी प्रसाद राय चौधरी ने बनाया था, लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है चित्र किसने बनाया, छापा चित्र, तो नंदलाल बोस। लिनोकट में उन्होंने यह कार्य किया था। अगला प्रश्न है, सभीय चित्र किसे कहते हैं? सभीय चित्र यानी कि पोर्ट्रेट किसे कहते हैं? तो पोर्ट्रेट होता है व्यक्ति चित्रों को पोर्ट्रेट कहा जाता है। सभी चित्र स्पेशली नाम याद रखें। प्रश्न है, पाल शैली के चित्र मुख्य रूप से किस धरातल के ऊपर बने हैं? पाल शैली के चित्र साथियों याद रखें, यानी जो ताड़पत्र है, ताड़पत्रों पर पाल शैली के चित्र बने थे। सबसे पहले आठवीं से बारहवीं सदी का जो टाइमिंग था, पाल शासकों ने इन ताड़पत्रों पे चित्रों का निर्माण करवाया था। प्रश्न है, between the spider and the lamp, मकड़ी और लैंप के बीच में चित्र रचना किसकी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा साथियों मकबूल फिदा हुसैन। इसका डी ऑप्शन सही होगा क्योंकि मकबूल फिदा हुसैन ने यह चित्र बनाया था। मैंने वीडियोज अपलोड किए थे, उनमें से भी कुछ प्रश्न यहाँ पे एग्जैक्टली आ गए हैं, जिन्होंने देखा है उनको जरूर से लाभ मिला ही होगा। प्रश्न है, लक्ष्मा गौड़ द्वारा चित्रित कौन सा चित्र है? लक्ष्मा गौड़ ने जो चित्र बनाए हैं साथियों, जवाब इसका हो जाएगा परिवार, यानी परिवार नाम का जो चित्र वो लक्ष्मा गौड़ ने बनाया है। देवी नाम का चित्र ज्योति भट्ट का हो जाता है, गणेश पीवी जानकी राम का हो जाता है, फिगर्स बहुत सारे लोगों ने बनाया है, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रश्न है, बनी ठनी यानी कि राधा को चित्रित किसने किया है? तो बनी ठनी याद रखें साथियों निहाल चंद, किशनगढ़ शैली के कलाकार निहाल चंद, जिन्होंने सावंत सिंह उर्फ नागरीदास के समय इस चित्र का निर्माण करवाया था। प्रश्न है, कोणीय रेखाएं किस भाव को प्रदर्शित करती है? कोणीय रेखाएं ये व्याकुलता के भाव को प्रदर्शित करती है। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। प्रश्न है, एम एफ हुसैन की प्रसिद्ध कलाकृति का नाम क्या है? एम एफ हुसैन ने जिस कलाकृति को बनाया है साथियों याद रखिए उसका नाम है मदर टेरेसा। इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, मदर टेरेसा। जबकि राधिका नाम का जो चित्र है वो किसने बनाया था? जी हाँ, अब्दुल रहमान रहमान चुगताई ने बनाया था। प्रश्न है, बाटिक में क्या प्रयोग होता है? तो बाटिक एक छापा कला यानी कि एक वस्त्र कला से संबंधित कला है बाटिक कला, जिसके अंदर जी हाँ मोम रंगों का प्रयोग किया जाता है। तो मोम का प्रयोग किया जाता है बाटिक कला में। प्रश्न है, इनमें से कौन सी रूपप्रद कला है? रूपप्रद कला यानी कि विजुअल आर्ट कौन सी है, यानी कि मूर्त रूप वाली कला कौन सी है? तो नाट्य लेखन, संगीत और काव्य तीनों की तीनों अमूर्त है, उनका कोई रूप नहीं होता है, लेकिन मूर्ति कला जो होती है उसका रूप होता है। तो बी ऑप्शन इसका सही होगा। प्रश्न है, सीतनवासल की गुफाएं किस धर्म से संबंधित है? सीतनवासल की गुफाएं जो कि पुदुकोट्टई जिला तमिलनाडु में स्थित है, संबंध रखती है जी साथियों जैन धर्म से, जिनको अरिवार कोयल के नाम से भी जाना जाता है, सीतनवासल केव्ज। बी ऑप्शन सही होगा।
कावेरी नदी के तट पे मानी जाती हैं। अगला प्रश्न है, चित्रकार परमानंद चोयल किस राज्य से संबंधित है? परमानंद चोयल जी साथियों इनको भैंसों के चितेरे के नाम से भी जाना जाता है। यह संबंध रखते हैं साथियों बी ऑप्शन राजस्थान से संबंध रखते हैं परमानंद जी चोयल। कोटा में इनका जन्म हुआ था। प्रश्न है, एपण संबंधित है, एपण कला किस राज्य से संबंधित है? उत्तराखंड का प्रश्न है तो उत्तराखंड से ही संबंध रखती है एपण कला, जबकि उत्तर प्रदेश में सांझी कहेंगे और महाराष्ट्र में इसको रंगोली के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, वह चित्रकार जो वास्तुकार और मूर्तिकार भी था। तो साथियों याद रखें यहाँ पे कैरेवेजियो एक चित्रकार था, राफेल जो है वो एक चित्रकार और वास्तुकार था, और जबकि माइकल एंजेलो जो है वो क्या था, चित्रकार भी था, मूर्तिकार भी था और वास्तुकार के रूप में भी जाना जाता है। तो उसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रश्न है, कांगड़ा शैली किनके समय अपने चरमोत्कर्ष के ऊपर थी? तो कांगड़ा शैली जो है अपने समय किसके समय थी? जी हाँ, राजा संसार चंद का जो समय है वह किस नाम से जानते हैं उसको? कांगड़ा शैली का स्वर्णकाल माना जाता है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। प्रश्न है, बीजापुर किस कला शैली की उपशैली थी? बीजापुर शैली दक्षिणी शैली की तीन प्रमुख शैलियां हैं, उनमें नाम आता है बीजापुर शैली, अहमदनगर शैली और गोलकुंडा शैली। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन, यानी कि दक्षिणी शैली की शैली है बीजापुर शैली। प्रश्न है, तेल रंगों का आविष्कार किसने किया था? तेल रंगों के आविष्कार करने वाले कलाकार हैं वान आइक बंधु, उन्होंने तेल रंगों का आविष्कार किया था। प्रश्न है, इनमें से प्रकाश की मात्रा सबसे अधिक किस रंग में होती है? तो प्रकाश की मात्रा साथियों पीला जो रंग होता है उसमें प्रकाश की सबसे अधिक मात्रा होती है, जबकि सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य जो होता है वो लाल रंग का होता है। प्रश्न है, अमृता शेरगिल द्वारा बनाया गया थ्री गर्ल्स लड़कियां, यानी कि तीन लड़कियां, थ्री गर्ल्स नाम का चित्र जिसके लिए उनको अवार्ड मिला था, All India Fine Arts and Craft Society के द्वारा उनको अवार्ड दिया गया था, वह किस माध्यम में बना है? अमृता शेरगिल ने स्पेशली तेल रंगों में कार्य किया है। इसका बी ऑप्शन, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रश्न है, पाणिनि द्वारा रचित अष्टाध्यायी में शिल्प शब्द का प्रयोग किन कलाओं के लिए किया गया? याद रखें साथियों, पाणिनि संस्कृत के एक महान विद्वान है, उन्होंने अष्टाध्यायी नाम का ग्रंथ लिखा था, उसमें उन्होंने कला को दो भागों में डिवाइड किया था, चारु कला और कारू कला। चारु कला यानी कि ललित कला, कारू कला यानी कि उपयोगी कला। तो यह जो उन्होंने ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, यानी कि चारू और कारू के नाम से उन्होंने शिल्प का उल्लेख किया था। प्रश्न है, राजस्थान में दीपावली के अवसर पे किस लोक कला को दीवारों, द्वारों और चौक आदि में बनाया जाता है? दीपावली आदि के अवसर पे बनाई जाने वाली कला जो है उसको मांडना के नाम से जानते हैं। मांडना राजस्थान की लोक कला है जो कि गोबर आदि से लीप के उसके ऊपर वाइट जो चूना मिट्टी होती है उससे चित्र बनाए जाते हैं। जबकि अल्पना बिहार की, सांझी उत्तर प्रदेश की और रंगोली कहाँ की, महाराष्ट्र की हो जाएगी। डी ऑप्शन इसका सही है। प्रश्न है, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप मुंबई की स्थापना कब हुई थी? सुजा ने इस ग्रुप की स्थापना की थी। मुख्य रूप से सुजा, रजा, आर इसके तीन मुख्य कलाकार हैं, उन्होंने इसकी स्थापना की थी नाइनटीन फोर्टी सेवन में। प्रश्न है, तक्षशिला का सबसे महत्वपूर्ण स्तूप कौन सा है? साथियों याद रखिए तक्षशिला जो है वहाँ पर स्तूप कौन सा है? ऑप्शन है धर्मराजिका स्तूप। धर्मराजिका स्तूप जो है साथियों न केवल तक्षशिला में है बल्कि वाराणसी और बांग्लादेश में भी तक्षशिला जो धर्मराजिका स्तूप है, धर्मराजिका स्तूप तीन जगह पे बना हुआ है, उनमें से तक्षशिला भी एक है, इसलिए यहाँ पे इसका जवाब धर्मराजिका स्तूप हो जाएगा। प्रश्न है धरातल की बनावट को क्या कहते हैं? धरातल की बनावट यानी कि उसका चिकनापन या खुरदरापन क्या कहलाता है? याद रखें साथियों उसका जवाब हो जाएगा पोत, यानी टेक्सचर उसको कहते हैं। जहाँ टेक्सचर कहते हैं। प्रश्न है पहाड़ी शैली का प्रमुख योगदान क्या था? पहाड़ी शैली में प्रमुख रूप से जिन्होंने योगदान दिया है कांगड़ा शैली के राजा संसार चंद, उन्होंने क्या किया था, इस शैली को चरमोत्कर्ष पे पहुंचाया था। यानी कि राजा संसार चंद इसका सही जवाब होगा, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जबकि अकबर, रवि वर्मा, सावन सिंह का कोई संबंध पहाड़ी शैली से नहीं है। प्रश्न है अजंता की किस गुफा में विश्वविख्यात चित्र पद्मपाणि का बना है? याद रखें साथियों पद्मपाणि बोधिसत्व का चित्र गुफा संख्या एक में बना है, डी ऑप्शन इसका सही होगा। प्रश्न है भारत में रंगने की कौन सी विधि कर्णवत पट्टियों का पैटर्न बनाती है? तो कर्णवत पट्टियों का पैटर्न मेरे ख्याल से इसका जो जवाब है वो बंधेज होना चाहिए। बाकी आप कमेंट सेक्शन में बताइए यदि आपको इसका सटीक जवाब है तो, बाकी मैं कमेंट सेक्शन में आपको जवाब इसका और दे दूंगा, तो उसका ए ऑप्शन संभवतः सही होना चाहिए। प्रश्न है वह रेखाएं जो एक दूसरे का अनुसरण करती है उन्हें क्या कहा जाता है? तो वह रेखाएं जो एक दूसरे का अनुकरण करती है, एक दूसरे का पीछा करती है, एक दूसरे की तरफ चलती है, तो संभवतः उनका जवाब जो है आवर्ती रेखाएं होना चाहिए। तो ए बी ऑप्शन इसका सही माना जा सकता है। हालांकि आप लोगों को क्या लगता है इसका जवाब नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मेरे ख्याल से बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है त्रिज्या क्या होती है? तो साथियों त्रिज्या क्या होती है आप सभी को आइडिया होगा कि यह जो है यह वृत्त जो होता है, इस वृत्त में इसके ठीक बीच में जो लाइन होती है वो क्या होती है, व्यास होता है। और यहाँ पे जो क्या होता है इसका केंद्र बिंदु है। तो व्यास जो होती है, व्यास का आधा जो होता है, ये वाला जो पार्ट है उसको किस नाम जानते हैं? जी हाँ, त्रिज्या के नाम से उसको जाना जाता है। तो क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा सही? जी हाँ साथियों, त्रिज्या क्या होती है, व्यास का आधा क्या होती है, त्रिज्या होती है। इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रश्न है मोहनजोदड़ो से प्राप्त मातृका देवी की मूर्ति किस माध्यम यानी कि मदर गोडेस या मातृ देवी की प्रतिमा किससे संबंधित है? तो टेराकोटा में यानी कि मृण्मयी मूर्तियाँ मिली है, टेराकोटा में मिली है किसकी? मातृ देवी की प्रतिमाएं। प्रश्न है आइडल्स ऑफ इंडियन आर्ट के लेखक कौन है? यह बहुत ही फेमस बुक लिखी है साथियों ई बी हेवेल, इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रश्न है वृत्त के केंद्र पर कौन सा कोण बनता है? वृत्त के केंद्र पर कौन सा कोण बनता है? तो साथियों जैसा कि अभी हमने बताया था आपको, ये जो वृत्त होता है इसके ठीक बीच में यहाँ पे क्या होता है, ये इसका केंद्र बिंदु है। यहाँ पर यदि ये कोण होता तो ये 180 डिग्री का होता, ये यदि कोण होता तो ये 90 डिग्री का होता, लेकिन इसके चारों तरफ यदि कोण बन रहा है तो कौन सा हो जाएगा? जी हाँ, 360 डिग्री का कोण हो जाएगा। तो इसका जवाब जो है वो सी होना चाहिए, यानी कि 360 डिग्री। प्रश्न है कौन सा कला केंद्र पहाड़ी से संबंधित नहीं है? तो पहाड़ी शैली से संबंधित जो नहीं है उसका नाम है साथियों कांगड़ा, मे, मेवाड़। मेवाड़ जो है वो राजस्थानी शैली से संबंध रखती है। बाकी जो तीनों की बसोली, गुलेर, कांगड़ा संबंध रखते हैं राजस्थान से। बाकी के प्रश्न भी मैं अपलोड अभी शीघ्र ही कर दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप देख सकते हैं। अभी इनका मिलान कीजिए। चल तो चलिए मिलते हैं इसके दूसरे भाग में जल्दी ही, कुछ ही देर बाद में। धन्यवाद।